Hi guys, happy Saturday Sunday. <clears throat> Yes, जो दो दिन छुट्टी रहता है, दो दिन छुट्टी हमें अच्छा से एंजॉय करना चाहिए, बट साथ में कुछ लर्निंग पर्पस एडवांटेज भी आपके अंदर आना चाहिए। तो ये जो वीडियो होगा फुल्ली लर्निंग पर्पस होगा और साथ में मंडे को कैसे हम अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं इसके ऊपर डिस्कस होगा। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे ग्लोबल मार्केट का सिग्नल क्या है, F I S D I S ने क्या किया है और फिर हम मंडे के लिए रणनीति तैयार करेंगे। गाइस, आप अगर फर्स्ट टाइम हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहले जाके और राइट साइड में ऊपर कहाँ पे वो और सब्सक्राइब बटन है, आ, मुझे नहीं पता है, बट सबसे पहले सब्सक्राइब मत कर लेना। ओके, मैं बोलता हूँ कि आप एक दो वीडियो देखो, उसके बाद अगर अच्छा लगता है तब जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, राइट। अब देखो यूएस मार्केट से क्या संकेत आ रहा है, बिल्कुल मिली जुली संकेत आ रहा है अगर देखा जाए। ओके, डाउ जोन 115 पॉइंट का अप है और यूरोपियन मार्केट 25 पॉइंट का अप है एंड एशियन मार्केट जो गिफ्ट nifty हमारा ये 32 पॉइंट पॉजिटिव में अभी बिलोंग कर रहा होगा। ये है ग्लोबल मार्केट का सिनारी। यानी कि देखा जाए जो ओवरऑल यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि very bullish, very bullish, normal, normal, bullish and ये बुलिश। ओके, तो ग्लोबल मार्केट अभी इतनी बुलिश नहीं हुआ है, बट सिग्नल क्या कर रहे हैं कि वेरी बुलिश हो सकता है। ओके, अब देखो फ्राइडे के सेशन पे क्या किया है F I S D S ने। तो यहाँ पे देखते हैं कि फ्राइडे के सेशन पे फर्स्ट सितंबर एफ I S ने 487 करोड़ का बाइंग किया है और डी I S ने 2294 करोड़। ओ माय गॉड, वे एक, एक बहुत अच्छा मैसिव बाइंग आया है डी I S ने। तो दोनों ने मिलकर बाइंग किया है। मैं हमेशा क्या बोलता हूँ, ये कौन होता है सबसे बड़े ट्रेडर्स जो F I S D I S है, अगर दोनों मिलकर बाइंग करता है तो मार्केट डेफिनेटली पॉजिटिव जाता है। जिस दिन एक बाय और एक सेल करते हैं तो मार्केट नेगेटिव जाता है। तो देखिए पूरा अगस्त सीरीज में इन्होंने क्या किया था, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का सेल किया है एफ एस ने और डी I S ने फिर 25,000 करोड़ का बाइंग किया है। यानी कि एक मिलीजुली संकेत आपको अगस्त सीरीज में दिखाई दिया होगा। ओके, और अभी फर्स्ट सितंबर को दोनों मिलकर बाइंग किया है, तो ये कुछ हद तक एक पॉजिटिव इशारा है मार्केट का। अब इसके बाद हम देखते हैं कि nifty के अंदर कहाँ पे हमारा बहुत अच्छा ट्रेडिंग बन रहा था। देखो जब तक ना हम प्रीवियस डे का थोड़ा सा एनालाइज करेंगे ना, तो हमें नेक्स्ट डे का एनालाइज ऐसे बता के जाऊंगा, आपको ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा। ओके, ज़्यादा कुछ आप समझ में नहीं आएगा, या तो फिर बोलोगे जो हाँ मार्केट ओपन होने के बाद तो ऐसे बोला जाता है, ये वो वाला फलाना, पता नहीं क्या क्या बोलते हैं आप लोग। चलो कोई बात नहीं, जो हमारा फॉलोअर्स है जो सालों सालों भर देखते हैं, तो ऐसे नहीं है कि sarkar traders छः महीने का है, एक साल का है। sarkar traders आप लोगों के साथ पिछले, पिछले टेन ईयर्स से है, दस साल से, जहाँ पे आप लोगों के यूट्यूब के साथ जो सपोर्ट दे रहा हूँ मैं, वो देखा जाए तो सिक्स ईयर्स, फाइव या सिक्स ईयर्स। तो जिन लोग कंटिन्यू हमें के तीन से पाँच साल तक फॉलो कर रहे हैं उनको पता है कि sarkar traders आपके साथ कैसे रहता है। ओके, चलो तो प्रीवियस डे का थोड़ा एनालिसिस देख लेते हैं और मैंने जो आप लोगों को लेवल दिया था उसको भी एक बार देख लेते हैं। तो मंडे के लिए लेवल भी इस टेलीग्राम चैनल पे दे चुका है।
तो आप देख सकते हो मंडे के लिए nifty के लिए best supporting point and bank Nifty के लिए बेस्ट सपोर्टिंग पॉइंट क्या है, इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। बट ये जो sarkar traders चैनल है ना, ये गाइस आप लोग टेलीग्राम पे जाके सर्च करके मत लाना, क्योंकि हमारे बहुत सारे मित्र है जो आप लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे होंगे, तो उनसे बचते रहिएगा। हमारा चैनल को आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे, seventeen thousand two and five hundred के नियर अबाउट सब्सक्राइबर है। एंड दूसरी बात है कि मेरा इसी चैनल पे सिर्फ हमारा वीडियो पोस्ट होता है, बाकी कोई चैनल पे वीडियो पोस्ट नहीं होता है। ओके, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। अब मैं देखता हूँ जो प्रीवियस डे में क्या लेवल दिया था आपको nifty के लिए, क्या बताया गया था। प्रीवियस डे में बताया था कि nifty अगर 19,280 के ऊपर रहेगा तो आपको हमेशा हर तरीके से कॉल साइड का व्यू रहेगा। अगर इस लेवल को ब्रेक होगा, कितनी कौन सी लेवल था ये गाइस, 19,281, ठीक है। हम देखते हैं कि चार्ट के अंदर ये लेवल कहाँ पे बन रहा था। तो ये हो गया आपको 915 का कैंडल, और 915 का कैंडल पे हम देख रहे हैं 19,300 के ऊपर आ गया था। और इसी कैंडल पे आपने 19,260 से लेके 300 तक, यानी कि नियर अबाउट 15 पॉइंट का गेन किया था ये कैंडल, यानी कि जो हमारा क्राइटेरिया लेवल है ये हमारा क्लियर हो रहा है। तो इसके बाद का लेवल मैं क्या दिया था गाइस, इसका बाद का लेवल दिया था 340। ओके, देखते हैं 340 कहाँ पे है। तो देखो ये जो हाई बनाया था ये मार्केट ने 335, देखो ध्यान से देखिएगा। ओके, तो इस लेवल के ऊपर, इस लेवल के ऊपर ये जो है ये हमारा फर्स्ट रेजिस्टेंस था, वहां से थोड़ा सा डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग आना चाहिए, आ गया। अब सपोर्ट कहाँ पे लिया, देखो ये सपोर्ट कहाँ पे लिया, जो मैं 80 लेवल बताया था 280, आपको दिख रहा है ना, थोड़ा सा अच्छा से देखिए, ताकि आप प्रीवियस डे का जो हम बताए थे उसके साथ अगर मार्केट मिल रहा होगा तभी आपको यकीन आएगा कि मंडे के सेशन के लिए जो मैं बता रहा हूँ वो भी मिल सकता है। तो 5 मिनट के चार्ट के अंदर देखेंगे कि ये जोन को ब्रेक हो रहा था। अब देखिए प्रीवियस डे यानी कि फ्राइडे के दिन मैं मार्केट में उतनी अलर्ट नहीं था, जिसके कारण आपको जो यहाँ पे कॉल दिया गया था, देखो कॉल देने के बाद बहुत अच्छा प्रॉफिट भी दिया आपको, बट स्टॉप लॉस खाया है ना, स्टॉप लॉस खाया। क्यों? देखो मैं उस टाइम पे ऑफिस में नहीं था और मेरा स्टाफ को बोला था कि अपना हिसाब से उसमें स्टॉप लॉस दो, उन्होंने अपना मनी मैनेजमेंट के हिसाब से दिया बट टेक्निकल के हिसाब से नहीं दिया है। बट वो कॉल कितनी अच्छा चला है, कितने अच्छा चला है, देखो कितने अच्छा चला है। तो ये चीज़ देखिए, ये ट्रायंगल जो पैटर्न ब्रेकआउट हो रहा है, ये ट्रायंगल पैटर्न कितने अच्छा आपको रिजल्ट दिया, कितने अच्छा रिजल्ट दिया। तो यहाँ पे जो 19,340 लेवल को ब्रेक हुआ, जब इसके ऊपर स्टेबल हुआ तो हमें नेक्स्ट सेकंड टारगेट, सेकंड टारगेट क्या था गाइस, देखो यहाँ पे 446, ओ माय गॉड 446, आप देख रहे हो ना, यहाँ पे 446 का टारगेट दिया था। ये हाई क्या है, 450 से लेके 55, दैट्स ऑल। 100 पॉइंट का मूव मैं क्लियरली बताया था पिछले दिन कि अगर 340 के ऊपर स्टेबल होगा तो यहाँ से 100 पॉइंट का पॉजिटिव साइड जाने का चांसेस बन जाएगा मार्केट को।
राइट। ओके, तो चलिए प्रीवियस डे का bank nifty के ऊपर ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहे हैं, जो मैं बताया था आप एक बार देख लेना, नहीं वीडियो देखे हैं तो। ओके, अब देखते हैं कि मंडे का सीरीज कैसे रहेगा। अब देखो सिंपल सी एक चीज़ मैं दिखाऊंगा, यहाँ पे 15 मिनट का चार्ट करता हूँ। ओके, तो ये क्या है, मैं अभी बताया हूँ कि ये आपको learning and education purpose video है, ठीक है, लर्निंग एजुकेशन पर्पस वीडियो है। यहाँ पे हम एक सिंपल सी सिनारीज देख रहे हैं। क्या सिनारीज देख रहे हैं गाइस, बताना थोड़ा कमेंट में। ओके, बहुत इजीली एक सिनारीज देख रहे हैं। क्या है, that is that is double top, double top. तो डबल टॉप से हमेशा क्या होता है, एक प्रॉफिट बुकिंग आने का चांसेस रहता है। बट होगा क्या, मंडे को दो दिन का छुट्टी है, ग्लोबल मार्केट कहाँ खड़ा कर रहा है, fast fast ten minute five minute का हाई लो टेन मिनट, ये थोड़ा सा वेट कीजिए आप। अगर फास्ट टेन मिनट में प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है, नो प्रॉब्लम, वेट करो, ठीक है, वेट करो। फास्ट फिफ्टीन मिनट यहाँ पे कैंडल बना रहा है, नो प्रॉब्लम, वेट करो, ठीक है। वेट करने के बाद आप देखो फाइव फाइव मिनट का कैंडल लगाना। ओके, मान लो ये सिनारीज बना रहा होगा, ठीक, ये अगर सिनारीज बना रहा होगा तो इसका हाई जब ब्रेक होगा आप यहाँ पे सी पोजीशन बाइंग करोगे nifty. अब मैं आगे आऊंगा bank nifty. ओके, यहाँ पे आप सी पोजीशन बाइंग करोगे। अब अगर इसी जगह पे देखो, अगर न्यूट्रल ओपन होगा ना तो हमारे को ट्रेड करने के लिए अच्छा बन जाता है, बट अगर सुबह सुबह ही फाइव मिनट ऐसे डाउन बना बना देता है तो फिर दिक्कत हो जाता है। बट यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा आपको, बट यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा आपको। क्यों मैं बता रहा हूँ, 19,380 का जो लेवल है ये आपको सपोर्ट लेवल रहेगा, जिसको टच करके मार्केट बाउंस बैक जा सकता है। अब बाउंस बैक जाएगा कि नहीं ये मैं देखूंगा आपको ऑप्शन चेन से। ओके, कि ऑप्शन चेन अभी कहाँ पे आपको सपोर्ट दिखा रहा है, राइट। तो बाकी जो डीपली technical analysis है जो हमारा कोर्सेज के अंदर सिखाया जाता है, तो उसमें आपको बाकी इंडिकेटर बेसिस पे, प्राइस एक्शन बेसिस पे मार्केट को देखा जाता है कि बिग टाइम फ्रेम बेसिस पे। बट ये क्या है, ये जो टेन मिनट्स का वीडियो है इसके अंदर इतनी सारी चीज़ डिस्कस करना इम्पॉसिबल हो जाता है। और गाइज आप लोग जिन लोग डेली ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं करना चाहते हो, स्टॉक में ट्रेडिंग करना चाहते हो, आपको पता है कि किस तरीके से स्टॉक हमारे को यहाँ पे दिया जाता है। तो TELEGRAM CHANNEL पे कल का जो स्टॉक दिया गया था, एल टी आई एम सिर्फ एक ही स्टॉक दिया गया था और एंजल वन दिया गया था। तो एंजल वन बहुत अच्छा, मतलब जो ब्रेकआउट था वो ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं किया तो बहुत अच्छा नहीं चला है। ओके, अब मैं पिछले कोई दिन से मैं बता रहा हूँ कि एक्सिस बैंक, अभी जो bank nifty का रैली आएगा ना, ये एक्सिस बैंक बहुत अच्छा रैली दिखाएगा, ठीक है, एक्सिस बैंक बहुत अच्छा रैली दिखाएगा, ध्यान देना आगे। पिछले हमने टाटा कम को सजेस्ट किया था, पिछले हमने पोकरना, पोकरना के ऊपर सजेस्ट किया था। पोकरना ऑलरेडी मेरे ख्याल से थर्टी परसेंट, देखो स्टॉक के अंदर थर्टी परसेंट मूव अगर वन मंथ में मिल जाए तो इससे बड़ी एनालिसिस कुछ भी नहीं हो सकता। मैं समझता हूँ कि आप भी यही समझते हो, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। ओके, तो चलिए गाइज, जहाँ तक हमारा अभी मार्केट एनालिसिस हुआ उसको देख लेते हैं कि मंडे के लिए फिर सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ है। तो ये आ गए हम और यहाँ पे देख पा रहे हैं थ्री हंड्रेड एट्टी आपको एक सपोर्ट है। अगर थ्री हंड्रेड एट्टी यहाँ पे जैसे मैं बात किया हूँ, अगर थ्री हंड्रेड एट्टी से नीचे आ जाता है तो हम पुट साइड में रहेंगे। और रेजिस्टेंस है 510, तो 510 देखो यहाँ पे nineteen thousand, 19,510 ये एक लेवल है, इसको थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है। तो इस लेवल के ऊपर अगर सुबह सुबह इस ऐसे ही चलता है और यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करता है तो ये आपको जोन बनाएगा। अब इस जोन को जब ब्रेक होगा तब जाकर हमारा नेक्स्ट देखो 510 के ऊपर अगर स्टेबल होगा ना तो मेरा टारगेट रहेगा क्लियर 19,580, ठीक है, 19,580, ये ध्यान देना। तो nifty के लिए बहुत क्लियरली हमारे को मिल गया है कि कहाँ पे मैं पुट पे रहूँगा, कहाँ पे कॉल पे रहूँगा। अब 80 लेवल को अगर ब्रेक करेगा, 19,380 लेवल को अगर ब्रेक करेगा तब मैं थोड़ा सा और डाउन साइड जा सकता हूँ, जो कि मार्केट ऑप्शन बेसिस पे एंड साइकोलॉजिकल बेसिस पे 300 के करीब जाके एक सपोर्ट ले सकता है। दैट्स ऑल आई थिंक. इससे ज़्यादा अब अगर आपको अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस मिल गया ना, आपको अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस मिल गया तो आपको किसी का इंतजार नहीं करना है कि मुझे कहाँ पे बाइंग करना है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि सपोर्ट के पास एक हैमर कैंडल देखो, सपोर्ट के पास एक ग्रीन कैंडल देखो, और क्या देखना है, जिस स्लोप में ये डाउन हो रहा है, जिस स्लोप में ये डाउन हो रहा है, इस स्लोप का एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो। इस स्लोप को ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद जो लास्ट स्लोप है, लास्ट जो स्विंग हाई है, इस हाई को ब्रेक करेगा, उसके बाद आप यहाँ पे बाइंग साइड रहोगे। बस ये कुछ कुछ चीज़ें होता है जो इस मेन मेन पॉइंट को अगर मैं सिंपली देखूंगा ना तो कैंडल स्टिक में ही हमें अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। थोड़ा सा आपको प्राइस एक्शन देखना है, मतलब डेटा, डेटा प्रेडिक्शन देखना है और कैंडल स्टिक पर ट्रेड करो, राइट। तो आई होप कि nifty क्लियर डन। मैं आगे चलूँ bank nifty पे, चलो मैं bank nifty पे आ गया हूँ। अब bank nifty में ऑन आवर्स का चार्ट लगाया हूँ। अब मैं यहाँ पे भी कुछ टेक्निकल आपको सिखाऊंगा, राइट। देखो आप अगर सीखने के मन लेके बैठे हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो अभी वीडियो मत देखिए, आप फ्री टाइम बनाइए तब जाके sarkar traders का वीडियो देखिए, आपको लाइफ चेंज होगा ही होगा। अब मैं यहाँ पे बातों बातों में ऑन आवर्स का चार्ट में bank nifty का एक टेक्निकल लगाया हूँ, ठीक है। bank nifty में एक टेक्निकल लगाया हूँ। अब देखो ये एक स्विंग हाई बनाया ना, bank nifty बनाया, जैसे ये स्विंग हाई, ये स्विंग हाई, तो स्विंग हाई के बाद ये एक क्या बनाया, कौन सी कैंडल है, कौन सी कैंडल है दोस्त, सुनाई नहीं दिया, थोड़ा जोर से बताइए। सॉरी सॉरी सॉरी, मैं तो यूट्यूब में वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, आप बोलेंगे भी तो मुझे सुनाई नहीं देगा, तो आपका कमेंट्स ही सुनाई देगा और आपका लाइक सुनाई देगा मुझे कि कितनी लाइक आप कर रहे हो। ओके, तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे एक कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया है जिसका नाम है <laughs> लटकता हुआ आदमी, हैंगिंग मैन, राइट, इस टाइप का ही नाम है ना। सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो हैंगिंग मैन नहीं है, तो क्या है, जब आसमान से सितारे टूटता है, जब आसमान से सितारे टूटता है तो एक फ्लो टाइप का बनता है, तो उसी फ्लो शायद इसका नाम होगा, है ना। क्या नाम है फिर, शूटिंग स्टार, राइट। चलो गुड। फिर इस कैंडल को क्या नाम, नाम देंगे, जो मैं भी बता रहा था, हैंगिंग मैन। ओके चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे देखते हैं मंडे के सेशन पे आपको इस जोन को थोड़ा सा ध्यान रखना है, इस जोन को डाउन ब्रेक होगा। देखो सबसे बेटर होगा कि मार्केट यहीं पे ओपन होने दो और इस जोन को ब्रेक होने दो, तो आपको एक डाउन स्लोप जा सकता है। बट मार्केट लास्टली सीन क्या हुआ है, positive zone, positive zone. Market अगर थोड़ी बहुत डाउन ओपन होता है तो हमारे लिए अच्छा होगा।
डाउन ओपन होके पॉजिटिवनेस बनता है तो आप क्या करोगे, फाइव मिनट का हाई देख लो, फाइव मिनट का हाई देख लो, उस हाई को ब्रेक होने के बाद आप बाइंग साइड जाओगे, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पे ओपन हुआ और इस लेवल को ब्रेक किया, फाइव मिनट का लो यहाँ पे ब्रेक किया, तो मुझे लगता है एक ब्रेक साइड में आपको प्रॉफिट मिलेगा। That's all. Major resistance Monday के लिए bank nifty का मेजर रेजिस्टेंस आप देख पा रहे हो कि ये आपको मेजर रेजिस्टेंस है। तो मार्केट अगर इस रेंज के बीच में जितनी देर बिताएगा, मान लो मंडे पूरा दिन बिताए, ट्यूसडे पूरा दिन बिताए, जितनी देर बिताएगा उतनी बड़ी प्रॉफिट आपको मिलेगा मार्केट से। अब समझ रहे हो ना? ओके, चलो, तो आई होप कि bank nifty का भी बहुत क्लियरली मैं सिनेरियोज आपको समझा दिया हूँ, कहाँ पे आपको बाइंग करना है, कहाँ पे सेलिंग करना है। हाँ, अगर फर्स्ट वन आवर्स आपको ब्रेकआउट होके यहाँ पे जाता है, ब्रेकआउट होके यहाँ पे जाता है, अब लेवल क्या है देखो थोड़ा सा, कि ये लेवल जो है, ये लेवल हमारा बन रहा है, एक मिनट, ये लेवल हमारा बन रहा है nine forty four thousand six hundred seventy के ऊपर, forty four thousand six hundred seventy के ऊपर, ठीक है। तब जाके आपको बाइंग साइड जाना है। देखो वहाँ पे मैं एक इंडिकेटर का लगाया हुआ हूँ, आर एस आई। देखो आर एस आई का ऊपर बहुत डेडिकेटेड बहुत अच्छा वीडियो आपको मैं प्रेजेंट करने वाला हूँ, शायद नेक्स्ट वीक में आ जाएगा। और इस वीक में जो और वीडियो आने वाले हैं वो सारे education purpose, holding stock purpose सारे वीडियो आने वाला है। ओके, तो सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन नहीं दबाया अभी तक, आपको मेरी बात अच्छा लग रहा होगा तब जाके सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबा लेना। ओके, अब देखो यहाँ पे अगर स्टेबल हो जाएगा ना तो आर एस आई सिक्सटी के ऊपर आ जाएगा, तो bank nifty के लिए एक अच्छा सिग्नल बन जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना कि सिक्सटी के ऊपर जब आ जाता है ना आर एस आई और इसके ऊपर चलना शुरू होता है तो फिर एक हाईवे पकड़ लेता है, रनवे पकड़ लेता है मार्केट, ठीक है। मार्केट हो चाहे गाड़ी हो, एक हाईवे पकड़ लेता है। तो आई होप कि फिर से मैं एक बार पिन पॉइंट बता देता हूँ कि bank nifty के लिए पिन पॉइंट क्या होगा। तो forty four thousand two hundred eighty ये एक लेवल होगा जो मंडे के लिए सपोर्ट लेवल है। तो कहाँ पे जा रहा है ये देखो, ये जो ग्रीन कैंडल है ना, इस ग्रीन कैंडल का लो पॉइंट पे जा रहा है। तो अगर मुझे यहाँ पे मिलेगा और यहाँ से बाउंस बैक होता हुआ दिखाई देगा तो मार्केट ये हमारे लिए बहुत अच्छा पॉइंट होगा जहाँ पे मैं एंट्री लूंगा। अदरवाइज अगर इसको डाउन ब्रेक होगा तो मैं यहाँ से पुट साइड जाऊंगा। नेक्स्टली इस लेवल को जब ब्रेक होगा तो मैं यहाँ से कॉल साइड जाऊंगा। इसका बीच में कोई जगह पे मैं ट्रेड नहीं लूंगा। अगर आप लोग ये चीज़ ठान लोगे ना, ये चीज़ ठान लोगे ना तो मार्केट में प्रॉफिट होगा। जल्दीबाजी मत करो, जो हमारा हाथ में खुजली होता है खुजली को बंद करो, ठीक है। तो <laughs> आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा मैं कौन सी खुजली की बात कर रहा हूँ। अरे सर, अरे सर, अरे सर नाइन ट्वेंटी हो गया है, मुझे अभी ट्रेड नहीं ले पाया हूँ, मैं कौन सी लूँ, कॉल लूँ या पुट लूँ, मार्केट तो भाग गया है, भाग गया है। आराम से दोस्त, आराम से, कूल डाउन, भागना तो मार्केट कहाँ भागेगा। सेवन आवर्स जो देखना है ना, रन करते हैं, रन में जो सबसे पहले भागता है शुरू शुरू में वो फिर थक जाता है, रुक जाता है, राइट, सही बोल रहा हूँ। बट जो शुरू में धीमे धीमे भागता है वो बाद में फर्स्ट हो जाता है। ये आपको लॉजिक में शामिल करना है। तो गाइस बहुत लंबा वीडियो हो गया मेरे ख्याल से, देखता हूँ टाइम क्या है। चलो, अरे माय गॉड, फिफ्टीन मिनट आपसे बकबक कर लिया। चलो फिर ऑप्शन चेंज के लिए दूसरा कोई वीडियो बनाता हूँ। चलो आज का वीडियो में इतना ही। थैंक यू गाइस, जय हिंद, जय भारत।